तो सबसे पहले मेरे YouTube channel पर आने वाले सभी सगाजनों को मेरा सेवा जोहार, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय badadev. मेरा नाम है Bharat Pandram और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Bharat Pandram official. तो सबसे पहले मैं आपको एक लीगल डिस्क्लेमर बता दूं कि यह जो मैं वीडियो बनाता हूं वह किसी भी धर्म व्यक्ति को ठेस पहुंचाना नहीं है, उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। मेरा मानना तो यही है कि अगर कोई व्यक्ति अपने धर्म को मानता है तो वह अपनी जगह ठीक है। यहाँ पर मैं किसी भी व्यक्ति को यह नहीं बताता, यह नहीं बोलता कि वो गलत है, उसका धर्म गलत है, हमारा सही है। वह अपनी जगह पर ठीक है और हम अपनी जगह पर ठीक हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे कि हिंदू धर्म और जो गोंडी धर्म है उनमें क्या-क्या असमानता है। तो यह पारी कुपार लिंगों गोंडी पुनेम दर्शन की यह पुस्तक है, जिसके लेखक हैं आचार्य moti ravan kangali जी। और उस, उसमें उन्होंने क्या-क्या लिखा हुआ है यह मैं आज को आप बताने वाला हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। पहाड़ी पारी कुपार लिंगों के gondi punem darshan पर किसी भी प्रकार के ग्रंथ लिखे नहीं होने के कारण आज इस पुनेम के मूल्य नष्ट होने की कगार पर है। मतलब कि असल में हमारा जो गोंडी धर्म, gondi punem darshan है, वो असलियत में कभी लिखा ही नहीं गया। वह सिर्फ बुजुर्गों के जो मुँहजबानी होता है, जो बुजुर्गों के गीत होते हैं, गाते हैं, उसी के माध्यम से उन्होंने शोध करके यह चीज़ें निकाली हैं, इतिहास निकाला है, जानकारी निकाली है आचार्य moti ravan kangali जी ने। और यह जो है नष्ट होने की कगार पर है। तो कोयावंश गोंडी गोंदोला के गढ़जीवों की आज ऐसी हालत हो गई है कि हम कौन हैं, हमारी व्यवस्था क्या है, हमारी आचार संहिता क्या है, हमारा पुनेम कौन सा है, इस बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं है। अपने बाल बच्चों के नाम पाठशाला एवं शिक्षा केंद्रों में दर्ज कराते समय जब उनसे शिक्षा केंद्र संचालकों की ओर से उनके धर्म के बारे में पूछताछ की जाती है, तब वे अपने धर्म को बता नहीं पाते। अंत में शिक्षा केंद्र के संचालक उनका धर्म हिंदू लिख देते हैं। और यह एक रियलिटी है। जब हमें अपना धर्म कई जनों को पता नहीं रहता तो उनको फिर हिंदू ही लिखना पड़ता है। फिर इस तरह अनजाने में ही मूल गोंडी पुनेमी व्यवस्था के लोगों के बाल बच्चे का प्रवेश हिंदू या अन्य धर्मों में होते जा रहा है। यहाँ पर मैं हिंदू धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ और कोई भी धर्म में उसका नाम लिख जाता है।
सही देखा जाए तो हर धर्म में प्रवेश पाने की कुछ विशेष विधियाँ होती हैं। तो चलिए इन विशेष विधियों को जान लेते हैं, जिसे विशेष धार्मिक संस्कार होते हैं। जैसे हिंदू धर्म में प्रवेश दिलाने के लिए यज्ञोपवित्र मुंज संस्कार होता है। मुस्लिम धर्म में प्रवेश दिलाने के लिए खतना संस्कार अदा किया जाता है। तो ईसाई धर्म में बपतिस्मा किया जाता है। इस प्रकार के कोई भी संस्कार आज तक कोया वंशियों के नहीं होने पर भी वे सरेआम दूसरों की ओर से हिंदू कहलाए जाते हैं। जबकि हिंदू और गोंडी पुनेम के मूल्यों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो यहाँ पर अब हम फ़र्क देखने वाले हैं कि हिंदू धर्म और गोंडी धर्म में क्या का फ़र्क है। तो गोंडी धर्मी जो होते हैं वह परसपेन को मानते हैं, तो हिंदू ईश्वर को मानते हैं। गोंडी धर्मियों का धार्मिक स्थल पेड़ पौधे होता है, मतलब कि उनका जो धार्मिक स्थल होता है जहाँ जहाँ पर उनके देवी देवता होते हैं वह पेड़ पौधे के नीचे होते हैं और खुले में होते हैं। तो हिंदुओं के धार्मिक स्थल मंदिर होते हैं। यहाँ पर जैसा कि आप जहाँ चाहे देख सकते हैं, हिंदुओं के जो धार्मिक स्थल होते हैं, उनके देवी देवता होते हैं, वहाँ पर एक मंदिर बना रहता है और उसका एक पुजारी होता है। गोंडी धर्मियों को काला रंग वर्ज्य है तो हिंदुओं को स्वीकार्य है। गोंडी धर्मियों की आस्था मातृशक्ति में होती है तो हिंदुओं की आस्था पितृशक्ति में होती है। गोंडी धर्मी पूजा पाठ करते हैं तो हिंदू होम हवन करते हैं। गोंडी धर्मियों के लिए साढ़े साती का अंक शुभ है तो हिंदुओं के लिए अशुभ है। गोंडी धर्म के लोग उत्तर दिशा को शुभ अशुभ मानते हैं तो हिंदू दक्षिण दिशा को अशुभ मानते हैं। गौड़ आड़ा तिलक लगाते हैं तो हिंदू खड़ा तिलक लगाते हैं। गोंडियनों की सगावन युक्त गोंदोला व्यवस्था है तो हिंदुओं में जाति व्यवस्था है। गोंडी पुनेम का अंतिम लक्ष्य, जो अंतिम लक्ष्य है, सगा सेवा है तो हिंदुओं का मोक्ष प्राप्त करना है। गोंडी पुनेमी लोग अपने मृत जीवों को मिट्टी देते हैं, मतलब कि ज़मीन में गाड़ते हैं, तो जो हिंदू दाह संस्कार होता है उनमें जलाया जाता है। गोंडी पुनेमी लोग अपने मृतक जीवों का पेनकरण करते हैं, मतलब कि उन्हें देव में मिलाया जाता है, तो हिंदू क्या करते हैं, श्राद्ध करते हैं। गौड़ समुदाय में कुलवध की प्रथा है तो हिंदुओं में पुत्रवध की प्रथा है।
gondi punem के अनुसार यह जीव जगत सत्य है तो हिंदुओं के लिए यह मिथ्या है। इस तरह gondi punem और हिंदू धर्म में मूलभूत अंतर हैं। इसके बावजूद भी उनके बाल बच्चों को जानबूझकर हिंदू बनाने की प्रक्रिया स्कूलों में सरेआम जारी है। ऐसा आचार्य moti ravan kangali जी ने अपनी पुस्तक में लिखा है। अगर कि कोई भी धर्म मजहब का व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा है तो वह सीरियस ना लें। अगर कि वो अपने धर्म को मानता है, कट्टर है, तो उसे यह सोचना चाहिए कि हाँ वो अपनी जगह ठीक है। यह सब कुछ होकर भी कोया वंशीय गोंडी गोंदला के गढ़जीव की सामाजिक व्यवस्था मूल रूप से कायम है, क्योंकि यह व्यवस्था इतने उच्च कोटि के मूल्यों से परिपूर्ण है कि ऐसी सामाजिक व्यवस्था विश्व के किसी भी समाज और उसके जीवन मांग रूपी धर्म में नहीं पाई जाती। उसी तरह वे अपने फड़ा पेन यानी परसा पेन, सजोर पेन, बुड़ाल पेन शक्ति को भी मानते ही जा रहे हैं। इन सभी बातों का विचार करने पर जिस पहाड़ी पारी कुपार लिंगों ने gondi punem की प्रतिस्थापना की, वह कितना महान भौतिक जगत का ज्ञाता रहा होगा, यह बात पाठकों के ध्यान में आए बिना नहीं रहेगी। इस तरह उस अद्वितीय महामानव का महत्व है जिसने कोया वंशीय गोंडी गोंदला सगावेन गढ़जीवों के समुदाय में जन्म लिया और उसके बोधामृत से गोंडवाना के गोंडी वेनों ने परे रहना, यह आश्चर्य ही आश्चर्य की ही नहीं बल्कि दुर्भाग्य की भी बात है। यही विचार मन में संजोकर हमने उस महामानव का चरित्र और उसका गोंडी पुनेमी मूल्यों का दर्शन गोंड समुदाय में प्रचलित पुनेमी किंवदंतियों, जनश्रुतियों, लोककथाओं, लोकगीतों और धार्मिक विधियों का अध्ययन कर लिखने का प्रयास किया है। इसका अध्ययन कोयावंशीय गोंडी गोंदला के गढ़जीव अवश्य करेंगे और अपनी अस्मिता एवं स्वाभिमान जागृत कर अपने समाज का कल्याण साध कर गौरवशाली इतिहास बनाएंगे, ऐसा आत्मविश्वास है आचार्य moti ravan kangali जी का। तो यह थे कुछ आचार्य moti ravan kangali जी का विचार। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें आगे की वीडियो में हम देखेंगे, बहुत सारी जानकारी दी हैं। मैं रेगुलर वीडियो तो बनाते रहता हूँ। तो अभी अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि कई लोगों को पता नहीं होता है, तो आप शेयर भी कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में बताना। तो मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय badadev.